डेली, वीकली और मंथली राशिफल के साथ साथ ज्योतिष, वास्तु, मंत्र आदि से जुड़ी वीडियोस रेगुलरली पाने के लिए चैनल को अभी सब्सक्राइब कीजिए और बेल नोटिफिकेशन पे भी क्लिक कीजिए ताकि नई वीडियो की नोटिफिकेशन आपको समय पर मिल जाए।
ओम गणेशाय नमः, ओम नमः शिवाय। मैं निखिल ज्योतिष आचार्य आप सभी का मेरे चैनल पे पुनः स्वागत करता हूं। आशा करता हूं आप सब स्वस्थ होंगे, महादेव की कृपा आप सब पर सदैव बनी रहे। यह वीडियो है 24 अगस्त 2021 यानी कि मंगलवार के दैनिक राशिफल के बारे में। आ, हर वीडियो की तरह आज का उपाय आपको वीडियो के अंत में मिल जाएगा। तो शुरुआत करते हैं मेष राशि यानी कि एरीज के साथ। आज का दिन है दूसरों के एक्सपेक्टेशंस पे नहीं जीना। आपको क्या अच्छा लगता है, आपको क्या खुश करता है, आपके लिए क्या इंपॉर्टेंट है, उस पे फोकस कीजिए। आज समाज की या दूसरों की एक्सपेक्टेशंस पे आज बिल्कुल नहीं जीना। करियर वाइज ये कहूँगा, अपने दिमाग में कई परतें लगा ली हैं जो आपको आगे बढ़ने से रोक रही हैं। अपने दिमाग में ही आपने कुछ रीजंस अपने आप को देना शुरू कर दिए हैं कि नहीं, आप आगे नहीं जा सकते, आगे नहीं बढ़ सकते। उन परतों को हटाइए और आज का दिन है अपने करियर पे फोकस कीजिए। आज कोई अच्छी न्यूज़ आपको प्राप्त हो सकती है। अगर कोई ट्रेड का बिजनेस करते हैं तो आज का दिन बहुत ही अच्छा है। ट्रैवल रिलेटेड कोई बिजनेस करते हैं तो भी बहुत ही अच्छा है। लव एंड रिलेशनशिप पे चलते हैं। नया रिलेशनशिप स्टार्ट करने के लिए आज का दिन बहुत अच्छा नहीं है। जो लोग ऑलरेडी रिलेशनशिप में हैं, स्पेशली जो लोग अभी अभी रिलेशनशिप में आए हैं कुछ टाइम पहले, आपको कहूँगा कि फिजिकल नीड्स से ऊपर उठकर अब इमोशनल कंपैटिबिलिटी की तरफ जाइए, तभी रिलेशनशिप स्टेबिलिटी की तरफ जाएगा। अपने पार्टनर को इमोशनली भी समझने की अब आपको कोशिश करनी चाहिए। स्टूडेंट्स के लिए आज का दिन अच्छा साबित हो सकता है अगर वो थोड़े अडेप्टिव बने। हो सकता है आज कुछ चीज़ें आपके फेवर में ना जाए। अगर आपने उन विपरीत परिस्थितियों में भी अपने एफर्ट्स अच्छे रखे तो आज का दिन अच्छा जाएगा, वरना आप थोड़े भ्रमित हो सकते हैं। हेल्थ वाइज प्राइवेट पार्ट्स से रिलेटेड कोई प्रॉब्लम आज आपको हो सकती है। अब चलते हैं टॉरस यानी कि वृषभ राशि की तरफ। आज का दिन आपके सारे काम बनते हुए दिख रहे हैं, ज़्यादा आपको एफर्ट्स भी नहीं लगाने पड़ेंगे। जो काम पिछले कुछ दिनों से अटक रहे थे वो भी आज बनते हुए दिख रहे हैं। करियर वाइज आज का दिन बहुत अच्छा है। नाम, ख्याति, शोहरत सब प्राप्त हो सकती है। अच्छा दिन है, भाग्य भी साथ देगा। टीम वर्क करिए, उससे आपको काफ़ी अच्छे रिजल्ट मिल सकते हैं। बिजनेस के लिए भी आज का दिन काफ़ी अच्छा जाता हुआ दिखा दिख रहा है। आप आपको आज के दिन का फ़ायदा ज़रूर उठाना चाहिए। रिलेशनशिप के हिसाब से कहूँगा कि जो लोग जिन लोगों का अभी अभी ब्रेकअप हुआ है, स्पेशली उनके लिए आज कहूँगा कि थोड़ा मेडिटेशन का सहारा लीजिए। अगर आप उस ब्रेकअप से नहीं उभर पा रहे तो थोड़ा मेडिटेशन का आपको आज सहारा लेना चाहिए। आ, बाकी जो लोग रिलेशनशिप में हैं, मैरिड है, उनके लिए आज का दिन अच्छा है।
स्टूडेंट्स के लिए कहूँगा कि चीज़ों को जंप मत कीजिए, ये कि आज कुछ पढ़, कल कुछ पढ़ा था, आज कुछ पढ़ रहे हैं, कल कुछ और पढ़ने की सोचेंगे। तो जो आप रिसेंटली पढ़ रहे थे आज भी दोबारा उसी पे थोड़ा कंसंट्रेट कीजिए, उसी को हो सकता है तो रिवाइज़ करने की कोशिश कीजिए ताकि आप उसको रिटेन कर पाए ढंग से। हेल्थ के हिसाब से आज का दिन अच्छा है। अब चलते हैं जेमिना यानी कि मिथुन राशि की तरफ। दिन की शुरुआत थोड़ी आपकी आज लेज़ी रहने वाली है। काम करने का या कुछ भी करने का दिल नहीं करेगा, थोड़ा लेज़ी से, स्लगिश से आप फील करेंगे। कभी कभी होता है, सबके साथ होता है, तो कोई चिंता करने की बात नहीं है। करियर वाइज आज का दिन अच्छा दिख रहा है। आपको, आपका प्रयत्न रहेगा कि अपने करियर में परफेक्शन लाने की आ, के लिए क्या कर सकते हैं, उस चीज़ पे आपका फोकस रहेगा। करियर वाइज आज का दिन बहुत अच्छा दिख रहा है। बिजनेस करते हैं तो मैं ये कहूँगा कि अगर बिजनेस में कुछ प्रॉब्लम आ रही है तो किसी से राय लेने की कोशिश कीजिए, किसी से कंसल्ट कीजिए जो आपके बिजनेस में ऑलरेडी इन्वॉल्व हैं या जिनको आपके बिजनेस की अच्छी नॉलेज है। रिलेशनशिप के हिसाब से कहूँगा कि आज आपकी एक्सपेक्टेशंस के हिसाब से दिन नहीं जाएगा। शायद आप अपने पार्टनर से आज कुछ एक्सपेक्ट करें, लेकिन या तो उनको समझ नहीं आएगा या वो इग्नोर कर देंगे, तो इस चीज़ को लेकर आपका दिन थोड़ा अच्छा नहीं जाएगा, थोड़ा सैड फील करेंगे, काफ़ी हर्ट भी हो सकते हैं क्योंकि आपकी एक्सपेक्टेशंस आपके पार्टनर जिनसे आप बहुत ज़्यादा एक्सपेक्ट करते हैं वो एक्सपेक्टेशंस आज मीट नहीं हो पाएगी। स्टूडेंट्स के लिए अच्छा दिन है, थोड़े साहसी बनिए, कुछ साहसी निर्णय ले लीजिए जो आपके स्टडी में और हेल्प करेगी। हेल्थ वाइज पित्त रोग यानी कि लिवर से संबंधित और एसिडिटी आदि की प्रॉब्लम आपको रह सकती है। बॉडी में थोड़ी हीट भी ज़्यादा रह सकती है। शाम होते होते फीवर भी आपको हो सकता है। आप चलते हैं कैंसर यानी कि कर्क राशि की तरफ। आज आपका कॉन्शियस का लेवल बहुत अच्छा रहेगा, हर चीज़ को बहुत आराम से समझ पाएंगे, बहुत ही क्लैरिटी रहेगी आपकी थिंकिंग में, जो आपकी लाइफ में आज के दिन आपके हर एस्पेक्ट में आपकी मदद करने वाली है। करियर के हिसाब से कहूँगा आज का दिन है लीडरशिप क्वालिटीज़ अपनी दिखाइए। आज नहीं दिखाएंगे तो पता नहीं कब आपको लीडरशिप क्वालिटी दिखाने का मौका मिलेगा। कट थ्रोट कंपटीशन है, लीडरशिप दिखाएंगे तभी आगे बढ़ पाएंगे। बिजनेस के हिसाब से थोड़े लॉसेस हो सकते हैं तो उस चीज़ का थोड़ा आप ध्यान दीजिएगा। रिलेशनशिप के हिसाब से, लव लाइफ के हिसाब से बहुत ही अच्छा दिन है। एक दूसरे को एक अलग ही लेवल पे आज आप समझ पाएंगे। इमोशनल कंपैटिबिलिटी बहुत ही अच्छी होने वाली है। जैसे कहते हैं कि दो जिस्म एक जान, वैसा आज होने वाला है। बहुत अच्छी तरह से एक दूसरे के साथ कनेक्ट आज आप कर पाएंगे। स्टूडेंट स्टूडेंट्स के लिए आज थोड़ा मुझे कुछ चेंज दिख रहा है। आप अपने आप में कुछ चेंज लाने की कोशिश करेंगे जो आपको स्टडी में काफ़ी हेल्प करने वाला है।
हेल्थ के हिसाब से आज का दिन अच्छा दिख रहा है। अगर पिछले कुछ दिनों से कोई हेल्थ प्रॉब्लम आ रही थी तो उससे भी आज रिकवर हो जाएंगे। अब चलते हैं लियो यानी कि सिंह राशि की तरफ। आज का दिन है, स्थिरता आएगी आपके जीवन में। हो सकता है पिछले कुछ दिनों से स्थिरता की कमी हो, बैलेंस की कमी हो, स्टेबिलिटी की कमी हो आपकी लाइफ में। आज वो स्थित स्थिरता काफ़ी हद तक वापस आती हुई दिख रही है। करियर वाइज आज का दिन बहुत अच्छा है। कोई नई शुरुआत करना चाहते थे तो बहुत अच्छा दिन है। बिजनेस कोई नया स्टार्ट करना चाहते हैं तो बहुत अच्छा दिन है, उसकी शुरुआत आज से कर सकते हैं। साथ ही में अगर करियर रिलेटेड कोई विघ्न आ रहे थे, ऑब्स्टेकल्स आ रहे थे बहुत, तो वो भी आज दूर होते हुए दिख रहे हैं। रिलेशनशिप के हिसाब से ये कहूँगा कि आ, अगर आपको आपके पार्टनर की कोई चीज़ अफेक्ट कर रही है मेंटली, कोई उनकी आदत हो सकती है, उनका रवैया हो सकता है, पिछले कुछ दिनों से हो सकता है उनमें कोई चेंज आया हो जो आपको बहुत अफेक्ट कर रहा है लेकिन आप कह नहीं पा रहे हो, तो आज का दिन है उनको ये कन्वे कर दीजिए कि भाई ये चीज़ है, इससे मैं खुश नहीं हूँ, इस पर आप वर्क कीजिए, डरिए मत, वो आपके रिलेशनशिप को और स्ट्रॉन्ग ही करेगा। स्टूडेंट्स के लिए आज का दिन काफ़ी अच्छा है, पढ़ाई में दिल लगेगा, रिटेंशन पावर भी अच्छी रहेगी। हेल्थ वाइज जोड़ों से संबंधित कोई प्रॉब्लम रह सकती है और गर्दन से संबंधित भी कोई प्रॉब्लम आपको आज तंग कर सकती है। आप चलते हैं कन्या यानी कि वर्गो राशि की तरफ। थोड़े वॉयलेंट रह सकते हैं आप, एग्रेसिव ज़्यादा ही रह सकते हैं हद से, जो आपके आज की दिनचर्या में काफ़ी विघ्न डालेगा। प्रॉब्लम भी आ सकती है, अपनों से भी लड़ सकते हैं, स्ट्रेंजर्स से भी आप कुछ ना कुछ वाद विवाद में उलझ सकते हैं, तो थोड़े एग्रेशन पे अपने कंट्रोल रखिएगा। करियर वाइज आज का दिन बहुत अच्छा नहीं दिख रहा, कोई ना कोई बुरी न्यूज़ आपको आज मिलेगी दिन के पहले हाफ में या मिड डे के आसपास भी मिल सकती है, जो करियर संबंधित बहुत अच्छी नहीं होगी, थोड़ा आपको दुखी कर सकती है वो न्यूज़। बिजनेस करते हैं तो आज आपके जो शत्रु हैं, आपके कंपेटिटर्स हैं, आपको किसी ना किसी तरह का नुकसान पहुंचाने की कोशिश अवश्य करने वाले हैं। रिलेशनशिप के हिसाब से, लव लाइफ के हिसाब से कहूँगा थोड़ा कंपैशन दिखाइए अपने पार्टनर की तरफ, उनको समझने की कोशिश कीजिए। हो सकता है पिछले कुछ दिनों से उनकी लाइफ में कोई प्रॉब्लम आ रही हो लेकिन वो आ, किसी से डिस्कस नहीं कर पा रहे हो, हो सकता है आपसे भी डिस्कस नहीं कर पा रहे हो। देखिए कि अगर उनके नेचर में कुछ चेंज आ रहा है तो उनसे थोड़ी बात करने की कोशिश कीजिए। उनकी प्रॉब्लम हो सकता है आप सॉल्व करने में या एटलीस्ट इमोशनल हेल्प या इमोशनल स्टेबिलिटी देने में उनको आप थोड़ी हेल्प कर सकते हैं। स्टूडेंट्स का आज मन पढ़ाई में नहीं लगने वाला, थोड़े थके हुए फील करेंगे। हो सकता है जो दिन बीत गया उसमें फिजिकल एक्टिविटीज़ ज़्यादा थी या मेंटल एक्टिविटीज़ भी ज़्यादा थी, जिससे आप उभर नहीं पाएंगे और पढ़ाई में ज़्यादा फोकस आप नहीं कर पाएंगे। हेल्थ के हिसाब से कोई मेजर प्रॉब्लम नहीं दिख रही, बस सर दर्द आपको रह सकता है दिन के लेटर हाफ में। अब चलते हैं लिब्रा यानी कि तुला राशि की तरफ। दिन की शुरुआत बहुत अच्छी रहने वाली है। भाग्य आज आपका बहुत साथ देगा। प्रभु की कृपा आप पर बनी रहेगी। काफ़ी स्पिरिचुअल फील करेंगे, किसी धार्मिक स्थल स्थल पे भी जा सकते हैं। ओवरऑल आपकी एनर्जी काफ़ी क्लीन और प्योर रहने वाली है आज। करियर के हिसाब से भी आज का दिन अच्छा दिख रहा है। आज आप कोशिश करेंगे अपने आप को कुछ एजुकेट करने के बारे में, अपने करियर को लेकर अपनी नॉलेज बढ़ाने के लिए आप प्रयत्न करेंगे। बिजनेस करते हैं तो स्पेशली एक चीज़ बताऊंगा, हो सकता है, देखिए हर बिजनेस में कुछ ट्रेड सीक्रेट होते हैं और आपके कंपटीटर्स चाहते हैं कि वो ट्रेड सीक्रेट आपको पता चल जाए, स्पेशली अगर आपका बिजनेस बहुत अच्छा चल रहा है तो। तो देखिए कोई आस, आपके आसपास है जो आपके वो ट्रेड सीक्रेट्स आपसे निकलवाना चाहता है तो उससे थोड़ा सचेत रहें। आ, वैसे दिन अब तक तो अच्छा दिख रहा है, लेकिन रिलेशनशिप के हिसाब से बहुत अच्छा नहीं दिख रहा। स्पेशली शाम को आपकी आपके पार्टनर से बहुत लड़ाई हो सकती है, बहुत ही ज़्यादा गंभीर लड़ाई हो सकती है जो रिलेशनशिप पे बुरा असर डाल सकती है। काफ़ी एग्रेशन रहेगा उस वाद विवाद में, बहुत अच्छा असर नहीं डालेगी वो आपके रिलेशनशिप पे। स्टूडेंट्स के लिए आज का दिन काफ़ी अच्छा है। आपका एक्सपीरियंस आज आपके किसी ना किसी काम आने वाला है। आपने जो पढ़ा हुआ है आज तक वो आपको आज हेल्प करने वाला है। हेल्थ के हिसाब से आप, आपको एसिडिटी की प्रॉब्लम काफ़ी रह सकती है और डाइजेस्टिव डिसऑर्डर्स आज काफ़ी रह सकते हैं। अब चलते हैं स्कॉर्पियो यानी कि वृश्चिक राशि की तरफ। आपकी लाइफ में अगर कुछ प्रॉब्लम आ रही है तो बेसिक्स पे वापस जाइए। देखिए कभी कभी होता क्या है, हमारी लाइफ में कोई प्रॉब्लम आती है लेकिन हम उसको ओवर थिंकिंग के कारण या बहुत नई चीज़ें ट्राई करने के कारण उसको अपने आप ही ओवर कॉम्प्लिकेट कर देते हैं, जबकि उसका जो सॉल्यूशन होता है वो बहुत सिंपल होता है, बहुत बेसिक होता है। तो अगर आपकी लाइफ में पिछले कुछ दिनों से कोई प्रॉब्लम आ रही है तो बेसिक्स पे वापस जाइए, देखिए कि उसका बहुत सिंपल सॉल्यूशन भी निकल सकता है क्या, और बहुत हद तक यही चांसेस है कि उसका कोई बहुत सिंपल सॉल्यूशन होगा। करियर वाइज आज का दिन अच्छा है, भाग्य साथ देगा। कुछ ऐसा हो सकता है कि अगर आपके करियर में कुछ प्रॉब्लम आ रही थी पिछले कुछ दिनों से तो एक डिवाइन इंटरवेंशन हो जाएगा। आपको कहीं से हेल्प अगर नहीं मिल रही थी तो आज अपने आप ही आपके पास कोई हेल्प चल के आएगी जो आपको, जो आपके करियर में ऑब्स्टिकल्स आ रहे थे, विघ्न आ रहे थे, उनसे आपको निकलने में हेल्प करेगी। लव एंड रिलेशनशिप के हिसाब से जो लोग मैरिड हैं आज का दिन अच्छा जाने वाला है। जो लोग रिलेशनशिप में हैं आपकी एनर्जी बहुत हाई रहेगी, आपके पार्टनर आपकी एनर्जी को मैच नहीं कर पाएंगे हर एस्पेक्ट में।
जिसके कारण थोड़े कंपैटिबिलिटी के इश्यूज रह सकते हैं। मैं ये कहूँगा थोड़ा स्लो डाउन हो जाइए। ज़रूरी नहीं कि जिस तीव्रता से आप आगे जाते हैं या आप काम करते हैं आपके पार्टनर आपको मैच कर पाएँ। रिलेशनशिप में मैचिंग ही सब कुछ होता है, कंपैटिबिलिटी ही सब कुछ होती है, तो कोई रेस नहीं है ये, थोड़ा स्लो डाउन हो जाइए। स्टूडेंट्स का आज दिमाग पढ़ाई में ज़ीरो लगेगा, बिल्कुल भी नहीं लगेगा, पूरा दिमाग रोमांटिक चीज़ों में रहेगा, जो जिसके कारण स्टडी आपकी बहुत नेगेटिवली अफेक्ट करेगी। हेल्थ वाइज आज का दिन काफ़ी अच्छा है। अब चलते हैं स्कॉर्पियो यानी कि धनु राशि की तरफ। वैसे तो आज का दिन अच्छा है, लेकिन किसी बहुत क्लोज के धोखा देने के कारण या तो आज धोखा मिलेगा या पिछले कुछ दिनों में धोखा मिल गया होगा, उसके कारण इमोशनल लेवल पर काफ़ी हर्ट फील करेंगे, काफ़ी दुखी आप फील कर सकते हैं, जो आपकी दिनचर्या में अफेक्ट डालेगा। करियर के हिसाब से कहूँगा, बिजनेस के हिसाब से आज का दिन ठीक है, नॉर्मल है। जॉब करते हैं तो ये देखिए कि आपके इनोसेंस का, आपके भोलेपन का, आपके अच्छे नेचर का कोई फ़ायदा तो नहीं उठा रहा, क्योंकि हो सकता है आज भी कोई फ़ायदा उठाए और पिछले कुछ दो तीन दिनों से भी कोई फ़ायदा उठा रहा हो जिसका आपको पता नहीं चल पा रहा हो, तो इस चीज़ पे थोड़ा कंसंट्रेट कीजिएगा, वरना अदरवाइज़ करियर का दिन आपका आज अच्छा है। रिलेशनशिप के हिसाब से अपने पार्टनर से थोड़ा डिटैच्ड फील करेंगे, थोड़ा आ, अपने आप ही थोड़ा दूरी मेंटेन करने की आप कोशिश करेंगे। आपका आ, दिमाग या कहिए मन उनके साथ आज नहीं लग पाएगा, थोड़ा अलग अलग, थोड़ा अलगाव की फीलिंग आपकी आएगी अपने पार्टनर को लेकर, टेम्पररी होगी लेकिन आज ऐसा होगा। अगर ऐसी फीलिंग आती है तो ठीक है, कोई बात नहीं। आ, इस बेहतर होगा कि आप उनसे तब बात कीजिए, उनसे तब मिलिए जब आप अच्छे मूड में हैं, उनसे मिलने के मूड में हैं। अगर आप दिल से सोच रहे हैं कि नहीं मुझे नहीं मिलना, तो जब आप उनके पास जाएंगे, उनसे मीटिंग करेंगे तो कुछ उल्टा सीधा ही हो सकता है, बात बिगड़ ही सकती है। स्टूडेंट्स के लिए आज का दिन है, आप काफ़ी लेज़ी फील करेंगे, पढ़ाई थोड़ी करने की कोशिश करेंगे लेकिन ज़्यादा कंसंट्रेट नहीं कर पाएंगे, काफ़ी लेज़ी फील करेंगे। हेल्थ वाइज आज आ, का दिन अच्छा है, कोई मेजर इशू नहीं है, बस दिन के लेटर हाफ में थोड़े एंग्जाइटी के इश्यूज हो सकते हैं। अब चलते हैं कैप्रिकॉन यानी कि मकर राशि की तरफ। आज थोड़े ज़्यादा एग्रेसिव रह सकते हैं, थोड़े ज़्यादा एक्टिव रह सकते हैं, लेकिन ये नेगेटिव नहीं होगा। कभी-कभी थोड़ा एग्रेशन के साथ आगे बढ़ना लाइफ में अच्छा होता है। कभी-कभी दूसरों को दिखाना भी होता है कि भाई हम आपकी सारी बातें सुन के नहीं लेंगे। तो आज थोड़े अगर एग्रेसिव रहेंगे तो उसमें कुछ बुरा नहीं है, बल्कि आपकी लाइफ के लिए, लाइफ के हर एस्पेक्ट में वो आपको मदद ही करने वाला है। करियर के हिसाब से आज का दिन बहुत ही ज़्यादा अच्छा है।
धन योग तो बन ही रहे हैं, साथ ही साथ इच्छा पूर्ति के योग बन रहे हैं, कार्य से संबंधित बहुत अच्छे राजयोग बन रहे हैं वर्ग कुंडलियों में। आज के दिन का अगर आपने फ़ायदा नहीं उठाया अपने करियर को अपग्रेड अपडेट करने के लिए, तो उसमें आपकी ही गलती है और किसी की कोई गलती नहीं है। बिजनेस वाइज अगर काम नहीं बन रहे थे पिछले कुछ दिनों से, आज सारे काम बनते हुए दिख रहे हैं। करियर के हिसाब से तो आज का दिन बहुत ही ज़्यादा अच्छा है। रिलेशनशिप के हिसाब से आज का दिन अच्छा बिल्कुल भी नहीं है। छोटी छोटी बातों पे लड़ाई होगी, उच्चाटन उच्चाट सा रहेगा अपने पार्टनर के खिलाफ मन, मतलब कि उनको देखते ही उनसे लड़ने का मन करेगा। मुझे ये लग रहा है कि हो सकता है आपके रिलेशनशिप को लेकर किसी ने आप पे तंत्र क्रिया की हुई है, तो उसका आज आपको रिजल्ट देखने को मिलेगा। स्टूडेंट्स के लिए आज का दिन काफ़ी अच्छा है। आज आप अपने आप ही पढ़ेंगे, अपने आप ही पढ़ाई में दिल लगेगा, किसी को कहने की आपको कोई ज़रूरत नहीं है। हेल्थ वाइज साइकोलॉजिकल डिसऑर्डर्स आज आपको काफ़ी तंग कर सकते हैं। अब चलते हैं एक्वेरियस यानी कि कुंभ राशि की तरफ। बहुत ही पॉजिटिव आउटलुक आपका आज रहेगा, आपकी एनर्जी बहुत पॉजिटिव रहेगी, एक ओज आपके अंदर से आज निकलेगा जो लोगों को आपकी तरफ अट्रैक्ट करेगा। लोग आपको देखते ही ये कहेंगे कि कितनी पॉजिटिविटी आज आपके अंदर से, आपके चेहरे से झलक रही है। काफ़ी पॉजिटिव आउटलुक आपका आज रहने वाला है। करियर के हिसाब से बहुत ही उत्तम दिन है, काफ़ी बैलेंस डिसीजन रहेंगे। लोग आपको लुक अप टू करेंगे, अगर उनको कोई राय चाहिए होगी, कोई प्रॉब्लम उनके पास आ रही होगी तो वो आपके पास आएंगे उस प्रॉब्लम को सॉल्व कराने के लिए। बिजनेस के हिसाब से आज बहुत अच्छे लक्ष्मी योग बन रहे हैं। लक्ष्मी आपके द्वार खुद चल के आएगी। आपको बस अपने जो भी सेंसेस हैं उनको ओपन रखना है कि अगर वो लक्ष्मी जी आ रही हैं तो आप उनको पहचान पा रहे हैं कि नहीं, मतलब कि अगर आपके पास कोई अपॉर्चुनिटी आ रही है तो क्या आप उसको ग्रैब कर पा रहे हैं, वो चीज़ आपको देखनी पड़ेगी। रिलेशनशिप के हिसाब से, लव लाइफ के हिसाब से बहुत ही अच्छा दिन है। आ, अगर कुछ रिसेंटली कोई प्रॉब्लम्स आ रही हो तो आप उसको let go कर देंगे, भूल जाएंगे और एक नया स्टार्ट करने की कोशिश करेंगे। मैरिड कपल्स हों या लॉन्ग टर्म रिलेशनशिप वाले हों या नया रिलेशनशिप स्टार्ट हुआ हो, आज का दिन काफ़ी रोमांटिक जाएगा, काफ़ी शांत जाएगा। दोनों ही शांत स्वभाव से एक दूसरे के साथ अच्छा टाइम बिताएंगे। स्टूडेंट से कहूँगा जो आपके पास रिसोर्सेज हैं, जो आपकी एबिलिटी है, उस पर फोकस कीजिए, दूसरों से कंपैरिजन्स मत कीजिएगा आज, वरना स्टडी पे नेगेटिव असर पहुंचेगा। डायबिटीज़ है तो काफ़ी ज़्यादा प्रॉब्लम रह सकती है आज। ज़्यादा खाना खाने के कारण भी आपको प्रॉब्लम हो सकती है, तो इस चीज़ का आपको ज़्यादा ख्याल रखना है। अब चलते हैं पाइसिस यानी कि मीन राशि की तरफ। आज का दिन है, आपको अपनी क्रिएटिविटी को बाउंड नहीं करना, उसको रोकना नहीं है, उसको बांधना नहीं है। पाइसिस राशि वाले काफ़ी क्रिएटिव ऑलरेडी होते हैं, एक डुअल साइन है और बृहस्पति जी इनके राशि के स्वामी है, लग्न के स्वामी है, तो काफ़ी क्रिएटिव होते ही हैं।
लेकिन कभी-कभी कॉन्फिडेंस में लैक करते हैं, तो आज थोड़ा कॉन्फिडेंस रखिए। आपकी जो क्रिएटिविटी है वो आपको लाइफ में कुछ पॉजिटिव रिजल्ट आज दे सकती है। आ, करियर पे चलते हैं। जॉब का एंड हो सकता है, मतलब कि अगर आप जॉब छोड़ना चाहते हैं बहुत टाइम से तो उससे रिलेटेड कोई डिसीजन आप ले सकते हैं, जॉब छोड़ सकते हैं, नया जॉब का कोई आपके पास ऑफर भी आ सकता है। बिजनेस करते हैं तो आज कोई नेगेटिव न्यूज़ आपको ज़रूर मिल सकती है, थोड़ा लॉस आपको आज फेस करना पड़ सकता है, वो भी आपके किसी अपने के ही गलती के के कारण हो सकता है, आपके साथ जो काम करते हैं उनके कारण या आपके जो एम्प्लॉयज़ हैं उनके कारण कुछ लॉस आपको आज फेस करना पड़ सकता है। रिलेशनशिप वाइज वैसे तो ठीक है दिन, लेकिन आपके एंड से सडन एग्रेशन दिखाया जाएगा। पाइसिस जो राशि वाले होते हैं वो वैसे एग्रेसिव नहीं होते, पैसिव एग्रेसिव होते हैं। जब इनको एग्रेशन आता है तो एकदम ही बढ़ता है, तो वो रिएक्शन आप शायद कुछ कर दें अपने पार्टनर के साथ जो उनको पसंद ना आए, जो आपके रिलेशनशिप में आज के दिन कुछ नेगेटिव इम्पैक्ट रख सकता है। नया रिलेशनशिप स्टार्ट करना चाहते हैं आज तो उसके लिए अच्छा दिन बिल्कुल भी नहीं है। स्टूडेंट से ये कहूँगा कि कुछ चेंज लाने की कोशिश कीजिए आज आप अपनी स्टडी के पैटर्न में। हो सकता है सैचुरेट पॉइंट सैचुरेशन पॉइंट आ गया हो आपकी स्टडी में जो आपको आगे बढ़ने से रोक रहा हो, तो आज कुछ चेंज लाने की कोशिश कीजिए जिससे स्टडी और बेहतर हो पाए। हेल्थ वाइज कोई मेजर इशू नहीं है, लेकिन कहीं से गिर के, थोड़ी ऊंचाई से गिर के आपको आज चोट लग सकती है और आंखों पे भी थोड़ा ज़्यादा स्ट्रेस रह सकता है। तो ये था मेष से मीन 24 अगस्त 2021 मंगलवार का दैनिक राशिफल। आज का आपके लिए उपाय है, आज सुबह सुबह बजरंग बली को तीन तरह के फलों का भोग लगाइए और हनुमान बाहुक का एक बार पाठ कीजिए सुबह सुबह। यही है आज का आपके लिए उपाय। चैनल पे नए हैं सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए। मिलता हूं अगली वीडियो में, तब तक के लिए ओम नमः शिवाय।